जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इसमें क्या कहा गया, A B and C, A twenty days, B thirty days और सी कितना है मेरा सिक्सटी डेज। यानी यहाँ मुझे दे रखा है ए जो है वो मेरा कितना ट्वेंटी डेज में करता है और बी जो है वो मेरा थर्टी डेज में करता है और सी जो है वो मेरे पास में कितना करता है आपका सिक्सटी डेज में करता है। अगर मैं इनका एलसीएम निकालूँ तो एलसीएम मेरे पास में सिक्सटी डेज सिक्सटी यूनिट आएगा, तो ये थ्री यूनिट काम करेगा, ये टू यूनिट करेगा, ये वन यूनिट करेगा। अब इसने क्या कहा कि भाई ए ने काम शुरू किया और हर तीसरे दिन कितने, हर by B C every third day, वो तीसरे दिन क्या होता है कि बी और सी भी काम में आ जाते हैं। तो इसने इसका मतलब ए ने दो दिन तक तो काम किया होगा, दो दिन में कितना काम किया होगा उसने छः यूनिट काम किया होगा। दो दिन तक ए ने कितना यूनिट काम किया, छः यूनिट काम किया। उसके बाद तीसरे दिन तीन आ गई है, तीन दो पाँच एक छः, यानी छः यूनिट। तो टोटल कितना हुआ, ट्वेल्व यूनिट काम हुआ। अब ये ट्वेल्व यूनिट काम कितने दिन में हुआ, ये तो दो दिन में तो पहले हुआ था ए के द्वारा, और फिर एक दिन और ये लिया, यानी कि बारह यूनिट काम कितने दिन में हुआ, तीन डेज में, थ्री डेज में। यहाँ मैंने लिख लिया इसको थ्री डेज में। काम मुझे कितना कराना सिक्सटी, तो इसे किससे मल्टीप्लाई करूँ, इसके आसपास आ जाए पूरा पूरा चल जाए, यानी सिक्सटी, बारह पंजे साठ, यानी कि पाँच या पंद्रह, पंद्रह डेज में वो कितना यूनिट काम करते हैं, वो साठ यूनिट काम कंप्लीट करते हैं, यानी कि ऑप्शन जो आएगा वो बी आएगा, यानी कि पंद्रह दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय भारत।